hello doston, aap sabhi ka hamare YouTube channel Rahul CA में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Aadhar Card आपने बनवाया है या फिर अपडेट कराया है तो दोस्तों अगर आपका Aadhar Card नहीं बना है तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना है, Aadhar Card की ऑफिशियल वेबसाइट में एक नया लिंक जोड़ दिया गया है, आप वहां पर जा कर के कंप्लेन कर दीजिएगा और आपका Aadhar Card सोल्यूशन जो है 10 से 15 दिन के अंदर सॉल्व कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इसका प्रोसेस कैसे करना है हमने इस वीडियो में स्टेप टू स्टेप बताया है। आप इस वीडियो को देख करके खुद से ही अपने मोबाइल या फिर लैपटॉप से कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से my Aadhaar dot U D I dot G O V dot in U D I की ऑफिशियल साइट ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप नीचे की तरफ जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर दिया गया है फाइल ए complaint, तो दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दिया गया है please enter required details to file a complaint. तो आपने जिसका आधार बनवाया है और आपका आधार नहीं बना है तो दोस्तों आप उसका डिटेल्स यहाँ पर फिल करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इंटर नेम दिया गया है, उसका नाम आप यहाँ पर फिल करेंगे। अब दोस्तों आपने जो मोबाइल नंबर उस Aadhar Card में रजिस्टर्ड कराया था उस मोबाइल नंबर को आप यहाँ पर फिल करेंगे। दोस्तों यहाँ पर ईमेल आईडी का ऑप्शन है, तो दोस्तों अगर आपने ईमेल आईडी डलाया है तो दोस्तों आप यहाँ पर फिल कर दीजिएगा, अन्यथा दोस्तों आप इसे छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पर इंटर स्टेट दिया गया है, तो दोस्तों आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं उस स्टेट को चूज कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर complaint for self and others का ऑप्शन दिया गया है, तो दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर अगर स्वयं के लिए complaint कर रहे हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर सेल्फ जो है सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इंटर complaint टाइप दिए गए हैं, तो दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर दिए गए हैं Aadhaar letter, PVC status, authenticate issue, enrolment related, operator enrolment agency, portal application issue, update related. तो दोस्तों अगर आपने नया Aadhar Card बनवाया है और उसके लिए complaint करना चाहते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर इनरोलमेंट रिलेटेड पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इंटर कैटेगरी टाइप दिए गए हैं, तो दोस्तों आप यहाँ पर my enrolment got reject to do you biometric issue का ऑप्शन दिया गया है, तो दोस्तों आप इसे यहाँ सेलेक्ट कर लीजिएगा।
उसके बाद दोस्तों आपने जो Aadhar Card बनवाया है उसमें इनरोलमेंट नंबर दिया गया है, तो दोस्तों आप उस इनरोलमेंट नंबर को यहाँ पर फिल कर दीजिएगा। पर व्यू डिटेल्स एंड अपलोडेड पर क्लिक कीजिएगा। दोस्तों कुछ इस तरीके से आपने जो Aadhar Card बनवाया था उसका रसीद आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे। उसके बाद दोस्तों Aadhar Card डाउनलोड करते समय जो प्रॉब्लम दिखा रहा है आप उस प्रॉब्लम को यहाँ टाइप कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है उस कैप्चा कोड को आप यहाँ पर फिल कर दीजिएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। दोस्तों कुछ इस तरीके से आपका जो complaint है सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर एस एन आर नंबर मिलेगा। तो दोस्तों आप इस एस एन आर नंबर को सेव कर लीजिएगा। तो दोस्तों आपकी जो प्रॉब्लम है वह एक हफ्ते के अंदर ही सॉल्व कर दी जाएगी। तो दोस्तों आप इसे ट्रैक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आप यहां पर माई आधार के होम पेज पर चले आइएगा। दोस्तों यहां पर दिया गया है चेक कंप्लेन स्टेटस। तो दोस्तों आप यहां पर क्लिक कीजिएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से चेक माई कंप्लेन का स्टेटस का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों आपको जो एस एन आर नंबर मिला है आप उसे यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है उस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करके सबमिट पर क्लिक कर दीजिएगा। इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा। दोस्तों आपका जो complaint है वह सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो चुका है और उस पर कार्यवाही शुरू हो चुकी है। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप अपने चेक complaint का स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप कंप्लेन करके 10 से 15 दिन के अंदर अपने Aadhar Card का सोल्यूशन पा सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी को हमारा यह जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों हम अपने नेक्स्ट वीडियो में।